हेलो एवरीवन, आज आपको मैं डिपेंडेंट ब्रांचेस के मेथड्स के बारे में बता रहा हूँ। कुछ स्टूडेंट की क्वेरीज आई थी कि जो हमारे मेथड्स होते हैं डिपेंडेंट ब्रांच के, उन मेथड्स को कैसे पता करें जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करते हैं कि कौन सा मेथड अप्लाई किया जाएगा। तो बेटा बहुत बहुत ईजी है ये। चार मेथड्स होते हैं आपके, एक डेटर्स और direct method, final account method, stock and debtors method, wholesale branch method. तो देखिए जो पहला मेथड होता है डेटर्स और डायरेक्ट मेथड, ये सिंपल मेथड है आपका। इसके अंदर अगर आप कोई भी डीलिंग करते हैं, आप मान लीजिए गुड्स को सेल कर रहे हैं कैश में या क्रेडिट सेल कर रहे हैं, तो उस केस में ये इसमें सिर्फ एक ही अकाउंट बनाया जाता है, ठीक है, वो BRANCHACCOUNT बनाया जाता है। तो इस मेथड के अंदर अगर आपको क्वेश्चन के अंदर सिंपल बोला गया है कि आपको सिंपल कैश डीलिंग दी गई और कोई ट्रांजैक्शंस आपको इसके अलावा नहीं बोला है, कोई ज़्यादा ट्रांजैक्शंस के लिए नहीं बोला है, तो उस केस में आप सिंपल ये मेथड जो है वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मीन्स इसमें यही है कि अगर आपको सिंपल कैश में सेल हो रहा है तो यूजुअली आपको ज़्यादा अकाउंट्स वहाँ पर क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो आप इस अकाउंट का यूज़ वहाँ पर कर सकते हैं। तो एक तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। दूसरा, इसमें अगर मान लीजिए आपकी जो प्रोडक्ट की सेल है वो कैश या क्रेडिट में ही है, तो उस केस में भी आप इसी मेथड को यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा उसमें डीप में ज़्यादा अकाउंट बनाने की आपको नीड नहीं है। तो इसलिए इसका ध्यान रखना है, क्वेश्चंस पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा कि उसमें डेटर्स और डायरेक्ट मेथड यूज़ हो सकता है या नहीं हो सकता। डेटर्स और डायरेक्ट मेथड आपका यूज़ होगा जब आप सिंपल कॉस्ट प्राइस पे गुड्स को जो है हेड ऑफिस से सेंड कर रहे हैं और जो सेल हो रही है वो आपकी कैश में हो रही है, या फिर आप कह सकते हैं कि इनवाइस प्राइस पे गुड्स आपके पास आए हैं और सेल प्राइस आपकी कैश प्राइस में आपका क्रेडिट में सेल हो रहा है, तो उस केस में जो है आप इसका यूज़ कर सकते हैं इस मेथड का, ठीक है। मीन्स आपकी कैश या क्रेडिट दोनों में सेल होता है तो वहाँ पर आप इस मेथड का यूज़ कर सकते हैं। तो ये सिंपल मेथड इसमें आपको क्लियर होगा, तो इस मेथड का यूज़ तब किया जाए। फाइनल अकाउंट मेथड का यूज़ आपको पर्टिकुलरली इस केस में प्रैक्टिकल क्वेश्चन के अंदर ही बता दिया जाएगा कि फाइनल अकाउंट का आपने यूज़ करना है, उसके अंदर आपको बोला ही जाएगा, क्योंकि फाइनल अकाउंट से जो आंसर आएगा और सेम जो डेटर्स और डायरेक्ट मेथड का जो आंसर होगा, इन दोनों के ही आंसर सेम होंगे। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आपको नहीं अगर पता लग पा रहा है कि कौन सा मेथड यूज़ करना है, तो आप इनमें से कोई भी एक मेथड यूज़ कर लीजिए, आपका आंसर सेम आएगा। तो आपको सिंपल एक मेथड पता होना चाहिए। अगर एक मेथड अच्छे से आता है, बाकी मेथड्स भी अगर आपको अच्छे से आते हैं और अगर आपको नहीं पता लग पा रहा है कि कौन सा मेथड आपने यूज़ करना है, तो आपके ये डेटर्स और direct method, final account method, इसका आंसर दोनों का सेम होगा। और उसके बाद जो अगला है stock and debtors method. Stock and debtors method तब बनाया जाता है जब आपको बोला जाए कि आप डिफरेंट अकाउंट्स भी प्रिपेयर कीजिए।
अगर आप डिफरेंट अकाउंट प्रिपेयर करते हैं तो उस केस में आपको इसके अंदर कुछ अकाउंट्स फर्दर बनाने होते हैं स्टॉक एंड डेटर्स मेथड में। लेकिन एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, जब आप प्रैक्टिकल क्वेश्चंस या आप देखेंगे बुक के अंदर तो आपको इन सब के जो प्रॉफिट का जो आंसर रहेगा वो तीनों ही मेथड्स का सेम रहेगा। तो इसलिए इसमें कंफ्यूज होने की आपको ज़रूरत नहीं है कि कौन सा मेथड आपने यूज़ करना है। जो मेथड आपको लगता है कि आपके हिसाब से वहाँ पर पुट हो सकता है, अगर आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो उस मेथड का आप वहाँ पर यूज़ कर लीजिए। अगर आपको लगता है डेटर्स और डायरेक्ट मेथड से आपको क्वेश्चन निकल जाएगा, आपका सॉल्व हो जाएगा, आपको स्टॉक का कोई बैलेंस नहीं कैलकुलेट करना है, क्योंकि स्टॉक का बैलेंस कैलकुलेट करना है तो आपको स्टॉक और डेटर्स अकाउंट बनाना पड़ेगा, या आपको शॉर्टेज ऑफ स्टॉक यूज़ करना है तो उस केस में भी स्टॉक और डेटर्स मेथड आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो इस केस में आपको क्वेश्चन के अंदर पढ़कर ही पता लगेगा कि इसमें यूज़ करना है या नहीं करना है। तो उस केस में ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन के अंदर आपको अगर मान लीजिए डेटर्स का बैलेंस बोला गया है और साथ में स्टॉक के बारे में भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन पूरी वहाँ पर नहीं दी गई है, मान लीजिए शॉर्टेज आपको बोला गया है और आपका अकाउंट जो है आपने वहाँ फिर आपको स्टॉक एंड डेटर अकाउंट वहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो इसका मतलब यह है कि ब्रांच अगर सफिशिएंट लार्ज है और अगर क्रेडिट कर रही है एज वेल एज सेल भी है, तो उसमें एक अल्टरनेटिव मेथड आप यहाँ पे ये अडॉप्ट कर सकते हैं, स्टॉक एंड डेटर मेथड। तो इसके अंदर आपको सिंपल कोई ब्रांच, वो आपको पता है इस मेथड के अंदर जो भी है डिटेल आपको क्लियर होगा। तो ये मेथड आपका यूज़ हो सकता है। जब यूज़ होगा जब आपको स्टॉक के बारे में भी इंफॉर्मेशन वहाँ पे कुछ दी गई है कुछ नहीं दी गई है, तो आपको वो चीज़ वहाँ पे स्टॉक अकाउंट बनाकर ही प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो जब आपको क्वेश्चन के अंदर से पता लग जाए, प्रैक्टिकल क्वेश्चन जब आप करें, पहली बात तो आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन में ही बता दिया जाएगा कि कौन सा मेथड आपने लगाना है। अगर मान लीजिए स्टॉक एंड डेटर मेथड लगाना है तो पर्टिकुलरली वहाँ पे मेंशन होगा, फाइनल अकाउंट मेथड लगाना है तो वो भी आपका वहाँ मेंशन होगा। जस्ट आपका जब फर्स्ट मेथड है उस केस में कई बार प्रैक्टिकल क्वेश्चन के अंदर ये नहीं मेंशन होता है कि आपने कौन सा मेथड वहाँ पर यूज़ करना है। तो इसलिए <clears throat> इसमें आपने कोई ज़्यादा नहीं सोचना है। आपको अगर पहला मेथड बहुत अच्छे से अगर क्लियर हो चुका है तो वो आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये करेगा। अगर आपको BRANCHACCOUNT बनाना आता है तो बाकी अकाउंट्स अगर आपके कहीं मान, मान लीजिए आप फाइनल अकाउंट मेथड से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो अगर आपको लगता है कहीं दिक्कत आ रही है तो फाइनल अकाउंट मेथड का जो आंसर है आप रफ में अपना वर्किंग नोट में डायरेक्ट मेथड से भी क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, उसका आंसर और फाइनल अकाउंट का आंसर सेम अगर आ रहा है तो इसका मतलब आपने दोनों आंसर सही किए हैं। तो वो चेक करने के लिए है कि आपको एक मेथड अगर अच्छे से आता है तो बाकी मेथड्स आपके बहुत ईजिली हो जाते हैं। तो पर्टिकुलरली आपको क्वेश्चन पढ़ के उससे अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन सा मेथड आपने वहाँ पर यूज़ करना है। फाइनल अकाउंट में क्वेश्चन के अंदर पर्टिकुलरली बोल ही दिया जाएगा। सेम ऐसे ही आपको स्टॉक और डेटर मेथड का भी सिंपल सामने ही सामने बोला जाएगा क्वेश्चन में।
ज़्यादातर क्वेश्चंस में अगर कुछ नहीं दिया गया तो आप डेटर्स और डायरेक्ट मेथड वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व करिए और फिर भी अगर आपको डाउट अगर आपका क्लियर नहीं होता है तो आप इस वीडियो में मेरे से दोबारा से पूछ सकते हैं क्वेश्चन, और मैं आपको अपनी मेल आईडी भी इसमें डाल दूंगा, आप मुझे मेल कर सकते हैं अपनी क्वेरीज। और अगर कोई भी टॉपिक पे कोई भी वीडियो अगर आप चाहते हैं कॉमर्स सब्जेक्ट में तो आप मुझे बता सकते हैं। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक मैं ये वीडियोज़ जो हैं फ्यूचर में बनाता रहूँ और आपको बेनिफिट इसका मिलता रहे। तो आज के लिए इतना ही है, thank you.